यही कारण है कि लोग अक्सर धनवान बनने के बाद जीरो पर कैसे आ जाते हैं, गरीब कैसे बन जाते हैं, क्योंकि जब हमारी ईगो हमारी Wisdom के ऊपर हावी होने लगती है तो हमें क्या-क्या नुकसान होते हैं। अगर किसी चीज़ को देखने के सौ तरीके हैं और आपने सिर्फ एक ही तरीका अपनाया हुआ है तो आपने निन्यानवे तरीकों को पूरी तरह से अवॉइड कर दिया। मैं आपके साथ सात चीजें शेयर करूंगा। हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं और बात करेंगे हम आज ईगो और Wisdom. जब हमारी ईगो हमारी Wisdom के ऊपर हावी होने लगती है तो हमें क्या-क्या नुकसान होते हैं। यहाँ पर पहले दो चीजों को समझना होगा, ईगो क्या है और Wisdom क्या है। ईगो याद रखिएगा आपका अपना एक नैरेटिव है जो आपने चीजों के लिए, दुनिया के लिए और अपने लिए बना रखा है। याद रखिएगा आपके पास जीवन में बहुत सारी घटनाएं घटती है और उन घटनाओं को लेकर आप अपना एक परसेप्शन, एक वर्ल्ड तैयार कर लेते हैं। वो जरूरी नहीं है कि वर्ल्ड पूरी तरह से होलिस्टिकली ओके हो, पर उसे आप अपने लिए ओके मानते हैं कि यही मैं मानता हूं। जब भी आपकी ऐसी रिजिड कोई भी प्रक्रिया दिमाग के अंदर बननी शुरू हो जाती है, हम उसी को ईगो कहते हैं। ईगो के बारे में बहुत सारे स्पिरिचुअल लोग एक नए तरीके से डेफिनेशन दे सकते हैं। वो कई बार डेफिनेशन या परिभाषाएं बहुत कठिन होती हैं, मैं ऐसा तो नहीं करूंगा, बहुत सिंपल सी भाषा में मैंने बता दिया। अगर आप एक चीज को देखने के बहुत सारे तरीके अपने जीवन में रखते हैं तो इसे हम Wisdom कहते हैं। अगर किसी चीज को देखने के सौ तरीके हैं और आपने सिर्फ एक ही तरीका अपनाया हुआ है तो आपने निन्यानवे तरीकों को पूरी तरह से अवॉइड कर दिया। उन, हो सकता है कि उन निन्यानवे तरीकों में ही रियल सॉल्यूशन या रियल पर्सपेक्टिव या दृष्टिकोण छुपा हुआ हो। तो जब आप अपने ही दृष्टिकोण को सही मानते हैं, उसी के ऊपर आप रिजिड रहते हैं, इसी को हम ईगो कहते हैं। ऐसा मैंने अनुभव किया है। Wisdom यह है कि जब आप सभी पर्सपेक्टिव को, सभी पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हैं, जब आपकी आंखें खुली होती है तो आप एक रूम में जाते हैं तो ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको पीले ही दरवाजे या पीले ही कर्टेन नजर आएंगे, नहीं, आपको सब कुछ I mean नजर आता है। जब आपका पर्सपेक्टिव ब्रॉड हो, इसे हम Wisdom कहते हैं। अब सवाल उठता है कि जीवन में आप कौन से पर्सपेक्टिव से जी रहे हैं। अगर आप Wisdom से जी रहे हैं तो निश्चित रूप से आप हेल्दी भी होंगे, आपके पास पैसा भी होगा, आपके रिश्ते भी बेहतर होंगे और आप अपने जीवन को एक बेहतर तरीके से जी रहे होंगे। प्रॉब्लम तब आती है जब हम Wisdom को एक तरफ रख देते हैं और जो मेरा पर्सपेक्टिव है मैं उसी को ही पूरी तरह से ठीक मानने लगता हूं। ऐसे में क्या होता है, मैं आपके साथ सात चीजें शेयर करूंगा। जब भी आपका पर्सपेक्टिव, आपकी ईगो, आपका अहम कि मैं क्या मानता हूं, जब भी ये हावी हो जाए एक पर्सपेक्टिव से, तो सबसे पहली चीज तो ये होगी कि नीड एंड वांट में बहुत इंपॉर्टेंट एक डिफरेंस होता है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। What I want ये बिल्कुल अलग है, यहां पर अहम है, यहां पर ईगो है। And what needs to be done, यह एक विजडमफुल सिचुएशन है। सुनिएगा, what I want, मैं तो ये मानता हूं कि मैं तो सौ की स्पीड से गाड़ी चलाऊं, लेकिन मार्केट में अगर भीड़ है तो आपको एक किलोमीटर के हिसाब से भी कम में चलानी पड़ सकती है। आपको सिचुएशन देखनी है, पर आप कहेंगे नहीं नहीं, I don't care, मुझे तो अपनी गाड़ी सौ की स्पीड से चलानी है। अगर आप ऐसा करेंगे तो बहुत नुकसान हो जाएगा। लोग अक्सर यही कहते हैं कि मैं वो करूँगा जो मैं चाहता हूँ। बिल्कुल आपको वही करना है जो आप चाहते हैं, लेकिन आप कभी भी कॉन्टेक्स्ट यानी कि कभी भी आप संदर्भ को नहीं भूल सकते। किस कॉन्टेक्स्ट में आप खड़े हैं, वहाँ पर आपको क्या करना है, यह आपकी चॉइस आपकी Wisdom को प्रदर्शित करती है। What needs to be done in this situation, अगर आपके पास ये सेंटेंस है, फिर सुनिएगा, इस सिचुएशन में क्या किया जाना चाहिए, मुझे वही करना है, तो समझ लीजिए आप अपने ईगो को एक तरफ रख दिया है और आप अपनी Wisdom से काम कर रहे हैं। तो पहली चीज है फ्रेंड्स यहाँ पर, what I want versus what needs to be done. मैं क्या चाहता हूं ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में या क्या होना चाहिए इस सिचुएशन में, जब भी ये इंपॉर्टेंट होगा समझ लीजिएगा आप ईगो से बाहर आकर Wisdom की तरफ जा रहे हैं। यह पहली चीज। और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, पहली चीज जो आपके जीवन में आ रही होगी, जहां से मुझे ये वीडियो बनाने का मौका मिला है, मुझे बहुत सारे लोग टेलीफोन भी करते हैं, मैसेज भी करते हैं और कमेंट भी आप लिखते रहते हैं। पहली चीज है कि आप इंपल्सिव डिसीजन मेकिंग करेंगे, यानी कि आपके जो भी निर्णय होंगे वो इंपल्स के बेस पर होंगे, ना कि सद्बुद्धि के। आपके मन में ये आया, आपने कर दिया। यही कारण है कि लोग अक्सर धनवान बनने के बाद जीरो के पर कैसे आ जाते हैं, गरीब कैसे बन जाते हैं, क्योंकि वह अपने Wisdom का प्रयोग नहीं करते, बल्कि ईगो से आए हुए इंपल्सिव डिसीजन के शिकार हो जाते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है। जब भी आपको कोई भी डिसीजन लेना है तो आपको एक पूरा पर्सपेक्टिव देखना है, यहां पर क्या चीज ठीक रहेगी। अगर मैं ये डिसीजन लेता हूं तो इससे आने वाले फायदे क्या होंगे, पर इससे आने वाले नुकसान भी क्या हो सकते हैं, किस तरह से मेरा एनवायरनमेंट, मेरे रिश्ते, मेरे लोग, मेरी हेल्थ, मेरा पैसा इस डिसीजन से इंपैक्ट या इंपैक्टेड फील होंगे, I mean महसूस करेंगे। जब भी आप इतना समझ लेंगे, समझ लीजिए आपने अपने ईगो को हैंडल करना सीख लिया है। दूसरी चीज है, जब भी आप ईगो की बात करते हैं या ईगो के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों को करते हैं तो आप हमेशा डिफेंसिव हो जाते हैं और आप हमेशा जीतना चाहते हैं, क्योंकि आप अपनी ईगो को परफेक्ट मानते हैं। याद रखिएगा यहाँ पर कुछ भी परफेक्ट नहीं है, फिर आपका पॉइंट ऑफ व्यू कैसे परफेक्ट हो सकता है? बिल्कुल भी नहीं हो सकता, मेरा भी नहीं हो सकता। सही बात तो यह है कि किसी का भी पॉइंट ऑफ व्यू परफेक्ट नहीं हो सकता। किसी भी चीज को देखने के हजार डायरेक्शन हो सकती है, दस दिशाओं से आप चीजों को जब डिफरेंटली देखेंगे तो उसकी शक्ल बदल जाएगी। सामने से आपको मेरे चेहरे पर दो कान दिखाई देंगे, लेकिन अगर बगल में कोई खड़ा व्यक्ति है उसे सिर्फ एक कान दिखाई देगा। ये दोनों लोग लड़ सकते हैं कि मुझे तो दो कान दिखाई दे रहे हैं, वो कहेगा मुझे एक दिखाई दे रहा है। याद रखिएगा, यही आपका कंफ्लिक्ट है जीवन का। जीवन में अगर आपके कंफ्लिक्ट आ रहे हैं, आपके अंतर्द्वंद बढ़ते जा रहे हैं, आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, किसके साथ क्या रिश्ता बनाना है, कौन सा रिश्ता तोड़ना है, मुझे क्या नहीं करना है, क्या करना है, ये इस चीज पर डिपेंड करता है कि आपने ईगो को कितना हैंडल किया हुआ है और अपनी Wisdom का किस तरह से प्रयोग किया हुआ है। Wisdom का प्रयोग करने के लिए, ईगो को एक तरफ रखने के लिए आपको अपने सबकॉन्शियस को भी हील करना होगा निश्चित रूप से। अब आप कहेंगे कि ये मैं कहाँ करूं, मैं आपके लिए दो तीन गिफ्ट आपको दे रहा हूं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा। लिंक एक नहीं बल्कि चार मिलेंगे। एक लिंक होगा वहां पर हील your subconscious mind, एक होगा क्वांटम हीलिंग रिट्रीट और एक होगा मिरेकल रिट्रीट, चमत्कारों को कैसे आकर्षित करें, और एक बुक है awaken the god of miracles. ये चारों लिंक आपके लिए अवेलेबल है। यहाँ पर तीन वर्कशॉप और एक किताब आपके लिए पूरी तरह से फ्री है। यहाँ पर ये सब आपके नए पर्सपेक्टिव को पैदा करेंगे ताकि आप बेहतर माइंड के साथ बड़े मिरेकल्स को अट्रैक्ट करें और अपने आप को हेल्दी भी रखें। तीसरी चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो ये है कि आप कभी भी अपनी मिस्टेक से नहीं सीख पाएंगे। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, कई बार वो आपके घरों में भी होते हैं कि वो एक ही प्रकार से गलतियां करते रहते हैं और उनसे सीखते नहीं, एक ही तरह से वो उन गलतियों को दोहराते रहते हैं। और कई बार लोग कहते हैं यार बहुत सारे लोगों को हमने गलतियों से सीखते हुए देखा है पर तुम नहीं सीख रहे। पता है क्यों नहीं सीख रहे? क्योंकि उन्होंने अपना सिर्फ एक ही पर्सपेक्टिव या एक ही पॉइंट ऑफ व्यू या एक ही कोण दृष्टि का बनाया हुआ है, बस वो चीजों को एक ही तरह से देखते हैं। याद रखिएगा, जब भी आप ऐसा करेंगे तो आप कभी भी अपनी गलतियों से नहीं सीख पाएंगे। और गलतियों से सीखने की बात छोड़िएगा, आप नए लोगों के पर्सपेक्टिव को गेन नहीं कर पाएंगे। मैंने अपने जीवन में ये देखा है कि जब जब मैंने अपने पर्सपेक्टिव को सामने रखकर चीजों को किया है तो मुझे बहुत नुकसान हुआ है। लेकिन जब भी मैंने आंखों को खोलकर, आंखों को खोलकर का मतलब है कि ईगो को एक तरफ रखकर डिफरेंट पर्सपेक्टिव को मैंने इंक्लूड किया है, इंटीग्रेट किया है, तो मुझे रिजल्ट बेहतर बहुत ही अच्छे मिले। यही कारण है कि चौथी चीज जो आपको इंपॉर्टेंट आपको समझनी होगी, आज अगर आप देखें दस में से नौ रिश्तों में प्रॉब्लम आ रही है, हम लोगों को टॉलरेट ही नहीं कर रहे हैं, हमें रिश्तों में एंग्जाइटी आ रही है, हम रिश्तों में परेशान हैं। पहले हम रिश्तों को अट्रैक्ट करते हैं, फिर उससे निकलने की हम कोशिश करते हैं। पता है इसका रीजन क्या है? Because जब भी आप अपनी ईगो के द्वारा चीजों को लेंगे तो कभी भी आप लोगों के साथ रिलेट कर ही नहीं सकते। सही बात तो यह है कि आप खुद के साथ भी रिलेट नहीं कर सकते। इसलिए जरूरी है कि आप ईगो को, यानी कि अपने नैरेटिव को, अपनी पूरी की पूरी रिजिड पॉइंट ऑफ व्यू को एक तरफ रखें और चीजों को डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखना शुरू करें। इसके अलावा आपकी पर्सनल ग्रोथ कभी भी नहीं होगी।
अगर आप ये मानते हैं कि आप बहुत दिनों से ग्रो ही नहीं कर रहे हैं पैसों में, सेहत में और रिश्तों में, इसका रीजन ये है कि आप लोगों को जो ग्रो कर रहे हैं उन्हें टॉलरेट नहीं कर पा रहे हैं। टॉलरेट इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आप उनके पॉइंट ऑफ व्यू को अपना ही नहीं पा रहे हैं। कई बार लोग जब आपको एडवाइस देते हैं तो आप उन्हें बहुत बुरी तरह से रिजेक्ट कर देते हैं। यह शो करता है कि आपने अपने नैरेटिव को, अपने परसेप्शन को इतना स्ट्रांग बना लिया है जो आपको नुकसान दे रहा है। जीवन में अगर आप पर्सनल ग्रोथ नहीं करेंगे तो आप हमेशा अकेलेपन के शिकार रहेंगे। आप हमेशा एक अपराध बोध में जिएंगे। एक खेद रहेगा आपके अंदर कि यार सारी दुनिया आगे बढ़ रही है, मैं आगे क्यों नहीं बढ़ रहा हूं। यद्यपि आपके पास एक कहने के लिए एक रिजिड आदमी एक लॉजिक तो कह सकता है कि it's my life, पर आप जानते हैं ये लाइफ आपकी जरूर है, पर आपके अंदर एक बहुत ही बड़ा उद्देश्य है लाइफ का, वो है पर्सनल ग्रोथ। तो जीवन में अगर आप पर्सनली ग्रो करना चाहते हैं तो आप ईगो को नहीं, अपनी Wisdom को सामने रखिएगा। छठी चीज है इमोशनल अप एंड डाउन्स आपके पास बहुत रहेंगे। कई बार आप अपने ही प्रति डाउट करना शुरू कर देंगे क्योंकि आपका एक ही पर्सपेक्टिव है। याद रखिएगा, जब भी आपके पास डिफरेंट पर्सपेक्टिव होंगे, विजडमफुल आपकी सोच होगी, तभी तो my dear friends आप इमोशनल स्टेबल रहेंगे। नहीं तो आप कहते तो रहेंगे कि हमें इमोशनल क्वोशेंट को सीखना चाहिए। याद रखिएगा, इमोशनल क्वोशेंट कुछ भी नहीं है, वो ये है कि जब भी आप किसी भी अनवांटेड इमोशंस में फंसे हुए हैं तो एक नए पर्सपेक्टिव के साथ जीना शुरू करिए। याद रखिएगा, हर एक चीज का समाधान है, उस सिचुएशन का भी है जिस सिचुएशन से आपको एक नेगेटिव इमोशन आ रही है। सवाल यह है, क्या उस पर्सपेक्टिव पर आप खड़े होकर देख सकते हैं? अगर नहीं तो यही तो आपकी इमोशनल क्वोशेंट की वीकनेस है। इसलिए आप अगर जीवन में इमोशनली स्टेबल रहकर अपनी उम्र को लंबा करना चाहते हैं तो आप अपने ईगो को एक तरफ रखिए। और इसके बाद जो चीज मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों के अंदर अपने ट्रस्ट को बिल्ड नहीं कर पाएंगे। और जब आप लोगों के अंदर ट्रस्ट को बिल्ड नहीं कर पाएंगे तो लोग ये नहीं कि वो बाहर के हैं, कई बार वो बहुत नजदीक के होंगे। यही कारण है कि आज हम अपने परिवार के लोगों को भी कई बार साथ लेकर नहीं चल पाते, क्योंकि हमने उनके साथ ट्रस्ट को बिल्ड ही नहीं किया, क्योंकि हमने ऐसा पर्सपेक्टिव बना लिया है जिसको बस मैं ये मानता हूं वो वही ठीक है। ये बस याद रखिएगा, जब भी ऐसी कोई ईगो आपके पास आ रही है उसे हैंडल करना सीखिएगा। और याद रखिएगा, जितने अधिक आपके पास पर्सपेक्टिव होंगे उतने ही अधिक आप जीवन में आगे बढ़ेंगे। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। धन्यवाद।